हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Life में। आज मैं आप सबके लिए दो बड़ी खबरें लेके आया हूँ। पहली जो खबर है ये cbse क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए है और दूसरी जो खबर होगी वो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए होगी। तो वीडियो आप पूरा शुरू से अंत तक देखते रहें। तो पहली जो यहाँ पे खबर लिखी गई है ये दिया हुआ है कि cbse ट्वेल्व में एक विषय से फेल तो बदले में अतिरिक्त विषय का विकल्प। पहले cbse क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए क्या था कि यदि कोई भी वे मेन सब्जेक्ट में पहले फेल हो जाते थे तो ऑप्शनल वे जो सब्जेक्ट चुनते थे तो उनके साथ वो वाला जो सब्जेक्ट होता था वो रिप्लेस नहीं होता था और उनको फेल कर दिया जाता था। लेकिन अब ये रूल चेंज हो गया है 2021 बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए। पूरी खबर मैं यहाँ पे आप लोग को पढ़ के भी दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखा गया है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी जो cbse है उसके द्वारा 2021 में 12वीं बोर्ड परीक्षार्थी को अतिरिक्त विषय को रिप्लेस करने का विकल्प दिया है। अगर 12वीं बोर्ड देने वाला कोई भी छात्र अपने तीन मुख्य विषय में से किसी एक विषय में फेल हो गया तो अतिरिक्त विषय से उसे बोर्ड रिप्लेस कर देगा, जो कि ऐसा 2020 से पहले नहीं था। ओके, नेक्स्ट आगे दिया हुआ है कि इससे छात्र को उत्तीर्णता का रिजल्ट मिलेगा। अभी तक यह सुविधा 10वीं के छात्रों को ही मिली थी, यानी क्लास टेंथ के लिए ये पहले से था कि यदि कोई वे मेन सब्जेक्ट्स में फेल हो जाते, जैसे साइंस हो गया, सोशल साइंस हो गया या फिर मैथमेटिक्स हो गया, तो जो उनका ऑप्शनल सब्जेक्ट रहता था जैसे आईटी, कंप्यूटर साइंस, तो उसके साथ वो वाला सब्जेक्ट रिप्लेस हो जाता था। लेकिन ये सुविधा अब क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी कर दिया गया है। आगे दिया हुआ है कि बोर्ड ने 10वीं बोर्ड परीक्षार्थियों को 2020 में यह सुविधा दी थी, लेकिन 2021 से 12वीं के छात्रों को भी मिलेगा। आगे दिया गया है कि ज्ञात हो कि 2020 के 12वीं बोर्ड का रिजल्ट काफ़ी ख़राब हो गया है। पटना जोन के बिहार की बात करें तो एक लाख से अधिक छात्र 12वीं में शामिल हुए थे, लेकिन छत्तीस हज़ार से अधिक परीक्षार्थी फेल हो गए। छात्रों के रिजल्ट में सुधार हो, इसके लिए बोर्ड द्वारा यह सुविधा दी जा रही है। अभी तक अगर किसी एक विषय में एक या दो अंक कम है तो वो फेल हो जाते हैं और उन्हें फिर कंपार्टमेंटल परीक्षा में शामिल होना होता है। लेकिन अब एक विषय में फेल होने के बाद छात्र के पास रिप्लेस करने का विकल्प रहेगा। सो ये आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए। साथ ही इसमें यह भी दिया गया है कि रिजल्ट में 20% की बढ़ोतरी हुई है क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए अगर हम बात करें तो, क्योंकि इसमें लिखा गया कि बोर्ड की माने तो 10वीं के 2020 के रिजल्ट में बढ़ोतरी हुई है। लगभग 20% यानी 20% ऐसे छात्र थे जो मुख्य विषय में फेल हो गए थे। ऐसे में बोर्ड ने छात्र के मुख्य एक विषय का अंक अतिरिक्त विषय से रिप्लेस कर दिया। मुख्य तीन विषय में छात्र के अतिरिक्त विषय को जोड़ दिया गया, इससे छात्र पास हो गए। इससे 20% रिजल्ट बेहतर हुआ था।
आगे यह भी दिया गया है कि बारहवीं बोर्ड में 2021 से यह लागू होगा। इससे छात्र को पास होने का एक विकल्प मिलेगा, साथ में अतिरिक्त विषय खासकर स्किल्स विषय के प्रति रुझान भी बढ़ेगा। और ये सारी बातें जो है वो संयम भारद्वाज जो कि परीक्षा के नियंत्रक है, इन्होंने ये बताया हुआ है। cbse के परीक्षा नियंत्रक है संयम भारद्वाज। ओके, अब यहाँ पे दूसरी जो खबर है वो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए है। ये खबर है कि यदि कोई भी प्रश्न हमारे एग्जामिनेशन में गलत आता है तो उसके पूरे अंक cbse देगा। लिखा गया कि cbse ने 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षा के लिए online exam centre management system बनाया है। इसके माध्यम से परीक्षा के दौरान हर दिन प्रश्न पत्र पर स्कूलों से फीडबैक लिया जाएगा। इसके लिए स्कूल में विषयवार शिक्षकों की टीम बनाई जाएगी। यह टीम अपना फीडबैक 24 घंटे के अंदर बोर्ड को भेजेगी। प्रश्न पत्र पर शिक्षकों के फीडबैक के आधार पर मार्किंग स्कीम तैयार की जाएगी। पिछले कुछ सालों में दसवीं और बारहवीं के प्रश्न पत्र में गलतियां होती हैं। कई बार इसको लेकर छात्र द्वारा आवाज़ भी उठाई जाती है। कई बार बोर्ड एक्सपर्ट द्वारा यह पकड़ में आता है। ऐसे में छात्र को नुकसान नहीं हो, इसके लिए बोर्ड द्वारा इस बार O E C M S से बोर्ड परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों पर नज़र रखी जाएगी। अगर परीक्षा के दौरान किसी प्रश्न में कोई भी प्रश्न गलत होगा तो ऐसे केस में cbse द्वारा उस प्रश्न पर पूरे अंक दिए जाएंगे। सो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए ये दो बड़ी खुशखबरी थी। और भी इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.